आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है vaidik urja में। आज हम बात करने वाले हैं Vaibhav लक्ष्मी व्रत के बारे में। इस व्रत को स्त्री या पुरुष कोई भी कर सकता है। इस व्रत को करने से सबको धन और सुख संपत्ति की प्राप्ति होती है। घर परिवार में लक्ष्मी माँ का वास बनाए रखने के लिए ये व्रत करना चाहिए। इस दिन स्त्री पुरुष लक्ष्मी माँ की पूजा करते हुए उन्हें सफ़ेद फूल, सफ़ेद चंदन और पूजा करते हैं। खीर का भोग भी लगाया जाता है। देखिए, माँ लक्ष्मी की पूजा करने के लिए हर दिन जो है वो महत्वपूर्ण है, परंतु शुक्रवार का दिन माँ लक्ष्मी का प्रिय दिन माना जाता है, क्योंकि ये माँ लक्ष्मी का ही दिन है। शुक्रवार को माँ लक्ष्मी की आराधना करने से इन सब फलों की प्राप्ति होती है। तो आज की इस वीडियो में शुक्रवार की व्रत कथा की हम बात करेंगे। वैभव लक्ष्मी व्रत की कथा जो है वो सुनने मात्र से ही सब फलों की प्राप्ति आपको होती है। अगर आप व्रत करते हैं तो बहुत अच्छी बात है, जो लोग व्रत नहीं भी करते वो भी इस कथा को सुन सकते हैं। चलिए शुरू करते हैं वैभव लक्ष्मी माँ की व्रत कथा। इस कथा को पूरा सुने और श्रद्धा और भाव के साथ सुने। इस कथा को सुनते हुए आप इसे बीच में स्किप ना करें, क्योंकि पूरी कथा सुनने से ही संपूर्ण फल की प्राप्ति होती है। किसी शहर में अनेक लोग रहा करते थे। सभी अपने अपने कामों में लगे रहते। किसी को भी किसी की परवाह नहीं थी। भजन कीर्तन, भक्ति भाव, दया माया, परोपकार जैसे संस्कार कम हो गए थे। शहर में बुराइयां बहुत बढ़ने लगी थी। जुआ खेलना, शराब पीना, व्यभिचार, चोरी, डकैती और ऐसे बहुत सारे काम उस शहर में होते थे। इनके बावजूद शहर में कुछ अच्छे लोग भी रहते थे। ऐसे ही लोगों में शीला और उनके पति की गृहस्थी भी चलती थी। शीला धार्मिक प्रकृति की और बहुत ही अच्छे स्वभाव वाली थी। उनका पति भी विवेकी और सुशील था। शीला और उसका पति कभी किसी की बुराई नहीं करते थे और प्रभु भजन में अच्छी तरह अपना समय व्यतीत करते। शहर के लोग उनकी गृहस्थी की सराहना करते। देखते ही देखते समय बदलने लगा। शीला का पति बुरे लोगों की दोस्ती में बैठने लगा। अब वह जल्द से जल्द करोड़पति बनने के ख्वाब देखने लगा, इसलिए गलत रास्ते पर चल पड़ा। इसके फलस्वरूप वो रोडपति बन गया, यानी कि रास्ते पर भटकते भिखारी जैसी उसकी हालत हो गई। शराब, जुआ, रेस, चरस ऐसी बुरी आदतों में पड़ गया। शराब की भी आदत हो गई। दोस्तों के साथ उसे भी शराब पीने की लत लग गई। इस प्रकार उसने अपना सब कुछ रेस और जुए में गंवा दिया। शीला को पति के बर्ताव से बहुत दुख हुआ, किंतु भगवान पर भरोसा कर सब कुछ सहने लगी। ऐसे में वो अपना ज़्यादा से ज़्यादा समय प्रभु भक्ति में बिताने लगी। एक दिन अचानक दोपहर को उनके द्वार पर किसी ने दस्तक दी। शीला ने जब अपना दरवाज़ा खोला तो देखा एक बूढ़ी औरत उनके दरवाजे के आगे खड़ी है। उसके चेहरे पर अलौकिक तेज निखर रहा था। उनकी आंखों में मानो अमृत बह रहा था। उनका चेहरा भव्य करुणा और प्यार से भरा हुआ था। उसको देखते ही शीला के मन में अपार शांति छा गई। शीला के रोम रोम में आनंद आ गया। शीला उस औरत को अंदर ले आई, आदर भाव से उन्हें बिठाया। घर में बिठाने के लिए कुछ भी नहीं था, अतः शीला ने सकुचाकर एक फटी हुई चादर पर उनको बिठा दिया।
बोली, माँ, क्यों शीला, तुमने मुझे पहचाना नहीं? हर शुक्रवार को लक्ष्मी जी के मंदिर में भजन कीर्तन के समय मैं ही तो वहाँ आती हूँ। इसके बावजूद शीला कुछ समझ ना पाई। फिर वो बूढ़ी औरत बोली कि तुम बहुत दिनों से मंदिर नहीं आई, इसलिए मैं तुम्हें यहाँ देखने चली आई। उस बूढ़ी औरत के अति प्रेम भरे शब्दों से शीला का हृदय पिघल गया। उसकी आंखों में आंसू आ गए और वो बिलक बिलक कर रोने लगी। उस बूढ़ी औरत ने कहा, बेटी, सुख और दुख तो धूप छांव जैसे होते हैं, धैर्य रखो, मुझे तेरी सारी परेशानी बताओ। ऐसा कहकर जब बूढ़ी औरत ने अपने व्यवहार से शीला को काफ़ी संभाल लिया और ऐसे में सुख की आस में उसने बूढ़ी औरत को अपनी सारी कहानी कह सुनाई। कहानी सुनकर बूढ़ी औरत ने कहा, कर्म की गति न्यारी होती है, हर इंसान को अपने कर्म भुगतने ही पड़ते हैं, इसलिए तू चिंता मत कर, अब तू कर्म भुगत चुकी है, अब तुम्हारे सुख के दिन अवश्य आएंगे। तू तो माँ लक्ष्मी की भक्त है, माँ लक्ष्मी तो प्रेम और करुणा की अवतार हैं, वे अपने भक्तों पर हमेशा ममता रखती हैं, इसलिए धैर्य रखकर माँ लक्ष्मी का व्रत कर, इससे सब कुछ ठीक हो जाएगा। शीला के पूछने पर उस बूढ़ी औरत ने उसे व्रत की सारी विधि बताई। बूढ़ी औरत ने कहा, बेटी, माँ लक्ष्मी का व्रत बहुत सरल है, उसे वरद Lakshmivrat और Vaibhavlakshmivrat भी कहते हैं। यह व्रत करने वाले की सब मनोकामनाएं पूर्ण होती हैं, सुख संपत्ति और यश की प्राप्ति होती है। शीला ये सुनकर आनंदित हो गई। शीला ने संकल्प करके आंखें खोली तो सामने कोई न था। वो विस्मित हो गई कि वो बूढ़ी औरत कहाँ चली गई। शीला को तत्काल ये समझते देर न लगी कि बूढ़ी औरत कोई और नहीं, साक्षात माँ लक्ष्मी ही थी। दूसरे दिन शुक्रवार था। सवेरे स्नान करके स्वच्छ कपड़े पहनकर उस औरत द्वारा बताई गई सारी विधि से उस व्रत को संपन्न किया। आखिर में प्रसाद वितरण किया। ये प्रसाद पहले पति को खिलाया। प्रसाद खाते ही पति के स्वभाव में फर्क पड़ने लगा। उस दिन उसने शीला को मारा भी नहीं, सताया भी नहीं। शीला को बहुत आनंद हुआ। उसके मन में Vaibhav Lakshmi व्रत के लिए श्रद्धा बढ़ गई। शीला ने पूर्ण श्रद्धा भक्ति से 21 शुक्रवार तक वैभव लक्ष्मी माँ का व्रत रखा। 21वें शुक्रवार को उस बूढ़ी औरत के कहे के मुताबिक उद्यापन किया और उस विधि के अनुसार सात स्त्रियों को Vaibhav Lakshmi व्रत की सात पुस्तकें उपहार के रूप में भी दी। फिर उस बूढ़ी औरत के धन लक्ष्मी स्वरूप की छवि को वंदन करके भाव में मन ही मन प्रार्थना भी की, हे माँ धन लक्ष्मी, मैंने आपका वैभव लक्ष्मी का व्रत करने की मन्नत मानी थी, ये व्रत आज मैंने पूर्ण किया। माँ मेरी इस विपत्ति को दूर करो, हमारा सबका कल्याण हो, जिसे संतान ना हो उसे संतान देना, सौभाग्यवती स्त्री का सौभाग्य अखंड रखना, कुंवारी लड़की को मनभावन पति देना। जो आपका ये चमत्कारी वैभव लक्ष्मी का व्रत करे उसकी सभी विपत्तियां दूर हों, सभी को सुखी करना माँ।
आपकी महिमा अपार है। ऐसा बोलकर लक्ष्मी जी के धन लक्ष्मी स्वरूप की छवि को प्रणाम किया। व्रत के प्रभाव से शीला का पति अच्छा आदमी बन गया और कड़ी मेहनत करके व्यवसाय करने लगा। उसने तुरंत शीला के गिरवी रखे हुए सारे गहने छुड़ा दिए। घर में धन की बाढ़ आ गई। घर में पहले जैसे सुख और शांति आ गई। वैभव लक्ष्मी व्रत का प्रभाव देखकर मोहल्ले की सभी स्त्रियों ने भी विधिपूर्वक इस व्रत को किया और उनको भी सुख और संपन्नता मिली। तो इस प्रकार से वैभव लक्ष्मी के व्रत की कथा को सुनने से आप लोगों के व्रत का संपूर्ण फल आपको मिलता है। सात, ग्यारह, इक्कीस जितने भी शुक्रवार की आपने मन्नत मांगी हो उतने शुक्रवार ये व्रत पूरी श्रद्धा और भाव से करना चाहिए। इस व्रत की अगर पूर्ण विधि आप जानना चाहते हैं तो उसके लिए आगे की वीडियोस को आप देखते रहें और अगर आपको ये कथा अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें। हर त्यौहार की, हर व्रत की कथा आप इस चैनल पर सुन सकते हैं और इसके साथ साथ vrat aur tyoharon की सारी जानकारी भी हासिल कर सकते हैं। आज के लिए इतना ही। वीडियो को देखने के लिए आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।